मार्केट में हमेशा ही कुछ ना कुछ नया प्रोडक्ट्स आते रहते हैं तो आजकल ये फ्लावर नेट के कर्टन्स, लाइटिंग के कर्टन्स आप इनको बोल सकते हैं, ये बहुत ज़्यादा ट्रेंड में है और मार्केट में इन्होंने धूम मचा के रखी है। तो चलिए ये Bzzy Bubbles में आप सभी का स्वागत है। 15 डेज 15 DIY series में आप सभी का स्वागत है। आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ फोर्थ DIY, जो कि है बहुत ही ब्यूटीफुल सा फ्लावर लाइट कर्टन्स, जिनको हम घर पे ही बनाने वाले हैं और बहुत ही आसान तरीके से। अगर आपको मेरे वीडियोस, मेरा कंटेंट अच्छा लगता है तो मुझे मोटिवेट करने के लिए चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलिए।
तो चलिए वीडियो को स्टार्ट
करते हैं। इसके लिए लगेगा नेट का, सॉफ्ट नेट का कपड़ा। मेरे पास ये पड़ा ही था तो मैंने जस्ट उसको कर्टन के लिए जैसे रेडी करते हैं, दोनों साइड फोल्ड करके स्टिच करके और अटकाने के लिए एक जगह हम जो करते हैं वो सब मैंने पहले ही रेडी कर लिया था। अगर आपके पास सॉफ्ट नेट का कपड़ा नहीं है तो आप मार्केट से ले सकते हैं, कोई भी कलर आप जो है वो आप इसके लिए चूज़ कर सकते हैं आपके थीम के अकॉर्डिंग, बट थोड़ा सॉफ्ट होना चाहिए, जो जो एक अच्छा सा लुक क्रिएट करे, ऐसा कोई भी कपड़ा आप ले सकते हैं। नेट का कपड़ा इसके लिए क्योंकि ये बहुत ही अच्छा जो ट्रांसपेरेंट इफेक्ट जो है वो क्रिएट करता है, इसके लिए अगर आपके पास नहीं है तो आप थोड़ा सा पतला वाला कपड़ा भी ले सकते हैं। और जैसे कि मैंने ये पिक्चर देखी थी, इसमें फ्लावर लगे हुए थे, तो ये फ्लावर मैंने कहाँ से अरेंज किए, मेरे पास ऐसा एक पुराना तोरण बंधनवार पड़ा हुआ था, बट उसका बहुत ही पुराना था तो वो ख़राब हो चुका था, कुछ कुछ पत्ते उसके ख़राब हो चुके थे। तो फिर मैंने इसको ओपन किया और जो अच्छे अच्छे फ्लावर्स थे उसको एक साइड करके उसको ऑलमोस्ट ओपन करके और अच्छे से ये फ्लावर्स जो है वो मैंने सॉर्ट किए। मुझे मल्टी कलर वाला ये कर्टन बनाना था, आप एक सिंगल कलर में भी यूज़ कर सकते हैं। ये देखिए, तो मैंने ऐसे सारे जो उसके पत्ते हैं उसको आ, ओपन कर लिए हैं। और ये जो नेट का मेरा फैब्रिक था उसको टेबल पे नीचे उसको मैंने एक बेडशीट रखा हुआ है, उसके ऊपर मैंने ये नेट का फैब्रिक रखा और उसके ऊपर ये फ्लावर जो है वो कलर के अकॉर्डिंग मैं अभी बिछा रही हूँ। ये देखिए, ये थोड़ा टाइम टेकिंग प्रोसेस है, इसकी लेंथ और इसका जो डिस्टेंस है वो आप आपके हिसाब से एडजस्ट करें। मुझे थोड़ा कॉम्पैक्ट चाहिए था तो मैंने पास पास में फूल्स लगाए हैं। अगर आपको थोड़ा पतला चाहिए तो आप थोड़े डिस्टेंस पे फ्लावर रखें, बट वो अगर कॉम्पैक्ट है तो वो ज़्यादा अच्छा लुक देता है। ये देखिए, ऐसे मैंने बहुत सारे फ्लावर्स जो है वो रख लिए हैं और एक एक करके फिर मैंने इसको चिपकाया है। यहाँ पे मैंने फ्लावर्स को पहले प्लेस कर दिया, फिर ग्लू गन के हेल्प से इनको एक एक करके मैंने चिपकाया है। तो हाफ हाफ पोर्शन करते हुए मैंने इसको प्लेस किया, फिर ग्लू गन से ये सारे फ्लावर जो है उसको चिपकाया है। यहाँ पे आप फेविकॉल का भी यूज़ कर सकते हो, बट मैं फेविकॉल यहाँ पे बिल्कुल प्रेफर नहीं करूँगी क्योंकि वो नीचे चिपक जाएगा। उससे अच्छा आप फैब्रिक ग्लू जो मिलता है वो आप यूज़ कर सकते हैं, उससे बहुत ही जल्दी चिपक जाएगा और काम भी बहुत आसानी से होगा। ये देखिए, यहाँ पे मैंने हॉट ग्लू गन के हेल्प से ये चिपका दिया है। इसको बहुत कम चिपकाने का ग्लू लगता है, बट ये थोड़ा सा टाइम लेता है क्योंकि इतने सारे फ्लावर्स आपको लगाने हैं और वो अच्छे से चिपकने भी चाहिए। उसकी प्लेसमेंट जो है वो रफली आप करेंगे, इतना मेज़रमेंट लेके करने की ज़रूरत नहीं है, बट कलर के अकॉर्डिंग जैसे कि कुछ कुछ कलर मेरे पास ज़्यादा है, येलो ज़्यादा था और ये दूसरे जो कलर है वो कम थे, तो उसके अकॉर्डिंग मैंने प्लेस किया था। अगर आपके पास ऐसे फ्लावर्स नहीं हैं तो ये आसानी से मार्केट में मिल जाते हैं, अलग अलग साइज़ कलर्स में भी ये अवेलेबल है, तो आप वहाँ से भी परचेस कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए मैंने हाफ हाफ पोर्शन को लगा लिया है और ग्लू गन से, उसके बाद ये पूरा रेडी हो जाता है। उसको थोड़ा टाइम देना पड़ता है सूखने के लिए, सूखने के बाद वो बहुत ही फाइनली ऐसे करते करते मेरा एक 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 कॉर्नर और बीच का पोर्शन कंप्लीट हो गया है ये फ्लावर्स को चिपकाते हुए। इसको थोड़ा टाइम लगा और ये सूखने के बाद और एक नेक्स्ट प्रॉब्लम ये है कि ये नीचे ऐसे थोड़ा थोड़ा करके चिपक जाता है। तो आप अगर टेबल या फिर किसी चीज़ पे, कीमती चीज़ पे अगर आप यूज़ कर रहे हैं तो ऐसा मत कीजिए। नीचे आपको एक कोई तो भी रफ और फिर हमारा फ्लावर कर्टन जो है वो रेडी हो गया। ये देखिए इसको मैंने ना हैंग कर दिया है वॉल पे दोनों साइड से और इतना सुंदर से ये बन गया है। ये देखिए ऊपर से नीचे तक ये फ्लावर दिखते हैं। अगर हम ट्रांसपेरेंट जगह पे जैसे दोनों साइड में जगह खाली है वहाँ पे अगर लगाते हैं तो वो और भी वैसा ही इफेक्ट देगा जैसे पिक में दिख रहा है। जैसे कि कर्टन हैंगिंग है, हॉल और किचन का जो हम पार्टीशन करते हैं वहाँ पे भी अगर लगाते हैं। यहाँ पे भी देखो मैंने आपको लाइटिंग्स लगा के दिखाई है। आप ज़्यादा लाइटिंग लगाइए और जहाँ पे पार्टीशन है, बीच वाला पोर्शन है, दोनों साइड ओपन है, ऐसे जगह पे ये कर्टन लगाएंगे तो इफेक्ट बहुत ही सुंदर आएगा। आपको ये मेरा DIY कैसे लगा ज़रूर से कमेंट करके बताइए और साथ ही साथ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स फैमिली के साथ शेयर कीजिए, उनको भी ऐसे DIY की ज़रूरत है। अभी Diwali आने वाली है तो मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। कमेंट करना ना भूलिए।